नमस्कार आप सुन रहे हैं न्यूज बिहार जारकन 6 जन्वरी बुद्वार खबर दिन भर में आपका स्वागत है मैं प्रिया तायल आज की मुख्य समाच्वार बिहार में कॉंग्रेस की आदे से जादा विधायक छोड़ सकते हैं पार्टी कॉंग्रेस निता का बड़ा दावा बिजेपी विधायक संजीव चोहरस्या ने लगवाया करोना कर्टी का बोले विपक्षिदलों के लिए करारा जवाब पटना में हमके रास्टे काड़े करने की बैठक के बाद जितन राम मांजी छोड़ सकते हैं रास्टे अध्यक्ष की कुर्सी जारकन में बढ़ती अपरादी घटनाओ पर बिजेपी नेता बाबुलाल मरांडी बोले दिल्ली के निर्भ्यकान से भी बड़ा है ओर मांजी दुर्शकम मामला केदार कांट पर व्याहर के युवाओं ने लहराया तरंगा मांट एंप्रस्ट को बताया अगला कदम अब खबरें विस्तार से बिहार की राजनीती में एक नया भुचाल आया है बिहार कॉंग्रेस नेता और पूर्प विधायक भरण सिंग ने दावा किया है कॉंग्रेस नेता भरंग सिंग ने कहा कि 19 विधायकों में से 11 विधायक ऐसे हैं जो कॉंग्रेस वाटी के नहीं है मगर चुनाव जीत गए हैं ये लोग पैसा देकर टिकट खई दे और अब विधायक बन गए है संख्या बल से अपने आप को मजबूत करने के लिए एंडिये प्रयारस्त है कॉंग्रेस विधायक दल की नेता अजीत चर्मा भी ऐसे लोगों में शामिल है जो पार्टी तोड़ना चाहते हैं बिहार में बिजेपी विधायक संजीव चौरस्या बिहार के पहले जन प्रतिनीदी बन गए हैं जिन्होंने को वैक्सिंग के ट्राइल के दुरान वैक्सिंग लगवाई है टीगा लगाने के लिए संजीव चौरसिया ने देश को मिली दो वैक्सिंग के लिए वग्यानिकों और प्रधानमंती नरेनमोदी को धन्यवाद दिया है संजीव चोहरसिया ने कहा मैं भारत बायोटेक के विगानिकों को धन्यवाद देना चाहता हूँ कि उन्होंने ये वैक्सिंग बनाई है इसके लिए प्रधानमंती नरेन मोधी को भी धन्यवाद देना चाहता हूँ मैंने वैक्सिंग के ट्राइल में सयोह दिया है साथ ही विपक्षी दलों पर भी निशाना साधा और उन्होंने वैक्सिन के उपर राजनिती करने का आरोप लगाया उन्होंने कहा कि उनके टीके लगवाने के बाद विपक्षी दलों को करारा जवाब मिला है कि ये वैक्सिन पूरी तरीके से सुरक्षित है बिहार के पूर्म्रधान मंत्री और हमके रास्ठे अध्यक्ष जितनराम्मान जी अपनी पार्टी की गमान अपनी पुत्र को सौप सकते हैं दरसल बुद्वार को पटना में हमके रास्ठे कारेकान की बैठक है इस बैठक को लेकर जो जानकारी मिल रही है उसके मताबिक बैठक में जितनराम्मान जी रास्ठे अध्यक्षी कुर्सी छोड़ने का फैसला ले सकते हैं और इसकी अपचारिक पुष्टी होनी मात्षेश है आपको बता दें संतोसुमन भिहार की MLSC है और फिलाल नितीश कुमार के मंत्री मंडल में हमकी और से एकमात मंत्री भी है बिजेपी ने हेमन सोरन सरकार पर आरोप लगाया है कि राज्जे में पूरे तरह आजक्ता की स्थिती है और राची के ओर मांजी में पिछले हपते हुई दुष्टम की घटना दिल्ली के निर्भ्याकांड से भी घिनोनी है अब पानी सरकी उपर जा चुका है हेमन सोरन सरकार राज्जे की बेटियों को सुरक्षा देने में पूर्ण रूप से विफल साबित हुई है दरसल रविवार को राची की ओर मांजी इलाके में करीब 20 साल की लड़की का सरकटा बिना कपनों के शब बरामत किया गया था लड़की के साथ बलतकार किये जाने के बाद हत्या की आशंका है पुलीस मामले की जांच कर रही है इस मामले को लेकर पुलीस और सरकार दोनों पे दवाब बढ़ता जा रहा है लेकिन पुलीस के हाथ अभी भी खाली है केदार कंठा की 12,500 फीट उची बरफिली चोटियों पर भारत का तरंगा लहरा कर ब्यार शरीव लोटी नालंदा की दो बेटियां और बेटों का रेलवे स्टेशन पर अभिनंदन किया गया अपने मिशन में काम्याब होकर लोटी अपर्णा सिना ने कहा कि हमारे होसले शुरू से ही बुलंद है अपर्णा की तमन्ना है कि वेद्दुनिया की सबसे उची चोटी माउट एवरेस्ट कर भारत का तरंगा लहरा कर भारत का नाम रोशन करें बता दे इस ट्रैक की उचाई 12,500 फीट है और ये पूरी ट्रैक लभग 20 किलो मेटर की है जिसे इस कपकपाती धन में नालंद्या की दो बेटियों और दो बेटों ने सै किया है इस कठिनी आत्रा में अपर्णा, प्रिया रानी, अभिशेक रंजन और राहुल कुमार शामिल थे आज के लिए फिलाल इतना ही फिर होगी कल मुलाकात नमस्कार झाल